Welcome to INEXT exam. आज है 21 मार्च 2023 और 21 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊँगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएँगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व गौरैया दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। गौरैया यानी कि स्पैरो, इसके संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 20 मार्च को ही अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे, ये भी 20 मार्च को मनाया जाता है। और वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे, ये भी 20 मार्च को मनाया जाता है। 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया और 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया गया। मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के बैंक ने भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो खाता खोला है? तो अभी श्रीलंका के एक बैंक ने भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो खाता खोला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भारतीय रुपए में लेन देन करने के लिए मुंबई में श्रीलंका के एक बैंक ने नोस्ट्रो खाता खोला है, जिससे कि भारतीय रुपए में लेन देन किया जा सके। अब श्रीलंका, तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। अच्छा, अभी दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं। 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। श्रीलंका के उपन्यासकार सेहान करुणातिलका के उपन्यास को 2022 का बुकर पुरस्कार मिला है। चीन को पछाड़कर भारत श्रीलंका के सबसे बड़े ऋणदाता के रूप में उभरा है। श्रीलंका ने देश में आने वाले पर्यटकों के लिए लंबा वीजा जारी करने का फैसला किया है और अर्जुन रणतुंगा को श्रीलंका के खेल परिषद के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, इंडिया और श्रीलंका के बीच में पाक जल डमरू मंडल है, इसे पाक स्ट्रेट भी कहते हैं और इसको अभी रिकॉर्ड समय में संपन्न रमेश ने तैरकर पार किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन हुआ? तो अभी हरिद्वार में पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन हुआ। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ISSF world cup shooting championship का आयोजन कहां किया जा रहा है? तो ISSF world cup shooting championship का आयोजन अभी भोपाल में किया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भोपाल सुन के कुछ याद आता है? भोपाल में है भोजताल। अच्छा, आईएसएसएफ यानी कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1907 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? म्यूनिख में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? विली ग्रिल। कौन है? विली ग्रिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार पंजीकरण के लिए झरनी योजना पोर्टल लॉन्च किया है? तो अभी झारखंड के चीफ मिनिस्टर ने रोजगार पंजीकरण के लिए झरनी योजना पोर्टल लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब झारखंड, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। झारखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। कौन है? सीपी राधाकृष्णन। अच्छा, अभी सीपी राधाकृष्णन को झारखंड का नया गवर्नर बनाया गया। प्रवासियों का पहला सर्वेक्षण झारखंड में शुरू किया गया। 15 नवंबर को झारखंड का स्थापना दिवस मनाया गया।
बाल विवाह के मामले में सबसे खराब स्थिति झारखंड की है और खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य झारखंड बना है। पहला बिहार बना था, दूसरा उड़ीसा बना और तीसरा झारखंड बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे संगीत कला निधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो अभी बॉम्बे जयश्री को संगीत कला निधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं प्रसिद्ध कर्नाटक गायक और संगीतकार बॉम्बे जयश्री, इनको अभी संगीत कला निधि पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। अच्छा, अभी सरस्वती सम्मान 2022 के लिए शिव शंकरी को चुना गया। प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में सर डेविड चिपरफील्ड को चुना गया। आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से शिप्रा दास को सम्मानित किया गया और 2023 का मार्कोनी पुरस्कार हरि बालकृष्ण ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे घोषित किया गया है? तो अभी वाराणसी को एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एससीओ यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 2001 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जांग मिंग। कौन है? जांग मिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी ललित कुमार गुप्ता को कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह है ललित कुमार गुप्ता, इन्हीं को कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में अपॉइंट किया गया। अच्छा, अभी ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया। बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जे कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया। टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया। हनीवेल के सीईओ के रूप में बिमल कपूर को नियुक्त किया गया और पीएफआरडीए का अध्यक्ष दीपक मोहंती को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व क्रिकेटर टिम पेन ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो टिम पेन ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर हैं और अभी इन्होंने क्रिकेट से संन्यास लिया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं टिम पेन। अब ये ऑस्ट्रेलिया के हैं तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Anthony Albanese.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स जीता है? तो अभी सर्जियो पेरेज ने सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स जीता। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है सर्जियो पेरेज, ये फॉर्मूला वन के ड्राइवर हैं और इन्होंने अभी सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत कहाँ 2023 S A F F championship की मेजबानी करेगा? तो अभी अपना देश भारत बेंगलुरु में 2023 S A F F championship की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एस ए एफ एफ यानी कि South Asian Football Federation. Next question है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच चौथी रक्षा सहयोग वार्ता आयोजित की गई? तो अभी अपने देश भारत और मालदीव के बीच चौथी रक्षा सहयोग वार्ता आयोजित की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मालदीव, तो ये है मैप में मालदीव। मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव की करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और मालदीव की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पुरुष और महिलाओं के लिए चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप कहाँ शुरू होगी? तो अभी पुरुष और महिलाओं के लिए असम के बक्सा जिले में चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप शुरू होगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के अभी नए गवर्नर बने हैं गुलाब चंद कटारिया। अच्छा, अभी पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। और पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन असम के सिलचर में किया गया। असम के लोक नृत्य कौन से हैं? कटी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर, ये असम के लोक नृत्य हैं। अच्छा, असम में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई, ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है काजीरंगा नेशनल पार्क। ये देश का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ एरेटर कम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन किया गया? तो अभी श्रीनगर में डल झील में एरेटर कम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल्स टाइटल जीता है? तो अभी कार्लोस अल्कराज ने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल टाइटल जीता? तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये है कार्लोस अल्कराज। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो अभी अफगानिस्तान वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में टॉप पर रहा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में पाक जल डमरू मध्य को सबसे तेजी से तैरकर पार करने वाले भारतीय व्यक्ति कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.